आज हम बना रहे हैं halwai jaisi खस्ता balushahi. आप लोग balushahi तो बहुत बार बनाई होंगी, खाई होंगी, एक बार इस तरह से balushahi बना के देखिए, बहुत ही लाजवाब टेस्टी balushahi बनती हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें। तो balushahi बनाने के लिए यहाँ पर मैंने यह डेढ़ सौ ग्राम मैदा ली है। इसमें हम डाल देंगे अब स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने से मीठा है जो बैलेंस होता है, बहुत ही टेस्टी balushahi बनती है। अब इसमें हम डाल देंगे खाने वाला सोडा। इसी के साथ यहाँ पर हम एक चम्मच दही डालेंगे। अब हम यहाँ पर डाल देंगे घी। तो घी को मेल्ट करके डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने यह दो चम्मच घी डाल दिया है और अच्छे से हाथ से इस तरह से रफ करते हुए मिलाएंगे। इस तरह से मुट्ठियाँ बन रही हैं, इसका मतलब है मोयन है जो अच्छे से लग चुका है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसको आटा को हमें एकदम से नहीं गूंथना है, सिर्फ इसको इकट्ठा करना है हल्के हाथ से। एकदम ज़्यादा इसको ताकत लगा के आटे को हमें नहीं लगाना है, बस हल्के हाथ से ही इसको इकट्ठा कर देंगे। इस तरह से देख सकते हैं। इसी तरह से जब हम आटा लगाते हैं तो बहुत ही लेयर वाली और बहुत ही टेस्टी हमारी balushahi बनती हैं। तो इसको हम ढक के रख देते हैं। तो जब तक हम चाशनी बना लेते हैं, जब तक हमारा आटा रेस्ट कर रहा है, तो चाशनी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने यह एक कटोरी चीनी ली है। उसी कटोरी से यहाँ पर मैं डाल दूँगी पानी। अब यहाँ पर हम डाल रहे हैं फ्रूट कलर। आपको जो भी अच्छा लगे तो कलर यहाँ पर डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर रेड कलर डाल दिया है, आप यहाँ पर ऑरेंज कलर का भी इस्तेमाल कर सकती हैं। तो इस तरह से चाशनी बनाइए, बहुत ही अच्छी कोटिंग आती है। इसको हम पकाएंगे। अभी यहाँ पर हम एक तार वाली चाशनी है जो बना के तैयार करेंगे। तो चाशनी बन चुकी है। तो हम यहाँ पर आटे को भी देख लेते हैं। आटे ने अच्छा रेस्ट कर लिया और बहुत ही अच्छे से यह नरम हो गया है। आटे में देखिए बहुत ही अच्छी जाली पड़ रही है। तो इसको हम थोड़ा और मसल लेंगे हल्के हाथ से। इस तरह से हम मसलते हैं तो और भी अच्छी हमारी balushahi बनती हैं, एकदम लेयर वाली और खस्ता balushahi बनकर तैयार होती हैं। इसको हम थोड़ा दो तीन मिनट तक इस तरह से आटे को हम मसलेंगे। अब हम इसकी लोइयां हैं जो निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर हम छोटे साइज़ की लोइयां निकालेंगे क्योंकि तलने के बाद जो balushahi है थोड़ी बड़ी हो जाती हैं। तो बस इसको हल्के हाथ से गोल करेंगे इस तरह से और बस इसको हम चपटा कर देंगे और अंगूठे पर इस तरह से रखेंगे और अंगूठा इसको इस तरह से दबाएंगे तो बीच में होल इस तरह से बन जाएगा। तो यहाँ पर सारी balushahi हमने बना ली है, इनको हम फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए यहाँ पर पहले हम तेल को चेक करेंगे क्योंकि तेल यहाँ पर ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए, हम मीडियम तेल पर इनको फ्राई करेंगे। जब हम मीडियम तेल पर फ्राई करते हैं तो बहुत ही खस्ता balushahi बनती हैं। तो बीच-बीच में हम गैस की फ्लेम लो करेंगे, हाई करेंगे।
इस तरह से इनको हम तलना होता है। बीच बीच में हम गैस की फ्लेम लो हाई करते रहेंगे, जिससे तेल है जो ठंडा नहीं होगा और ज़्यादा गर्म नहीं होगा। और जो balushahi अंदर तक बहुत ही अच्छे से तलेंगे और बहुत ही अच्छे से फ्राई हो जाएंगे और खस्ता हो जाएंगी। इनको हम पलट पलट कर इस तरह से फ्राई करते रहेंगे। तो इनको फ्राई करने में लगभग हमें सात आठ मिनट का समय है जो लग जाता है। तो इनका कलर बहुत अच्छे से आ चुका है, तो इनको हम निकाल लेंगे, ज़्यादा इनका कलर चेंज नहीं करेंगे। तो यहाँ पर सारी balushahi हमने निकाल ली है। अब हम इनको डालेंगे चाशनी में। देख सकते हैं बहुत ही अच्छी लेयर इसमें आई है। तो इसको हम चाशनी में डाल देंगे। इस तरह से इनको हम चाशनी में डालकर पहले हम इनको दोनों साइड से चाशनी में डिप करेंगे इस तरह से, क्योंकि एक तार वाली चाशनी है तो ये ठंडी होगी। अभी चाशनी थोड़ी गर्म है और balushahi तो बहुत ज़्यादा गर्म है। जब हम गरम गरम में दोनों चीज़ों दोनों चीज़ जब गरम गरम होती हैं और इनको हम ढककर रख देते हैं इस तरह से, तो जो चाशनी है वह एकदम से सूख कर कोट हो जाती है। बहुत अच्छे से बूरे के जैसी यह बन चुकी है, देख सकते हैं। बीच बीच में बस मैंने इसको चलाया था। अब यह पूरी तरीके से ठंडी हो चुकी है। तो बस इसको हम प्लेट में निकाल कर आप लोगों को दिखा रहे हैं। अब हम इस balushahi को आप लोगों को तोड़कर दिखा देते हैं इसके अंदर की लेयर कैसी आई है। इसी तरह से हलवाई लोग balushahi बनाते हैं। आप लोग भी इस तरह से balushahi बनाइए, खाइए। और आज की रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.